Closed doors, I'm a fool for your love.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel mister Coco Bakery show में। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले बर्थडे सेलिब्रेशन की शुरुआत कब और कहां हुई थी? और क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले केक कब और कहां पे बना था? और इंडिया में केक की शुरुआत किसने की थी और कहां से की थी? तो गाइज, आज के इस एपिसोड में हम जानने वाले हैं इन सभी इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब। बने रहिए इस वीडियो में एंड तक हमारे साथ, क्योंकि इस वीडियो के एंड में मैं आपको देने वाला हूं इन सभी सवालों के जवाब। गाइज, आजकल मार्केट में कई सारे आर्टिफिशियल आइटम अवेलेबल हैं जिनसे कि आप अपने केक को डेकोरेट कर सकते हैं, बट ये आइटम नॉन ईटेबल होते हैं और कॉस्टली भी। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चॉकलेट की गार्निश बनाने की step by step complete process. Guys, chocolate garnish बनाना बहुत ही आसान भी है और बहुत ही मजेदार भी। इससे आपके केक में एक नई जान आ जाती है और केक बहुत ही ज्यादा सुंदर भी लगते हैं। तो आइए देखते हैं आज केक की गार्निश कैसे बनाई जाती है। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। गाइस, चॉकलेट गार्निश बनाने के लिए हमने सबसे पहले ले लिया है यहाँ पे वाइट चॉकलेट को और उसमें डाल दिया है थोड़ा सा फूड कलर। फूड कलर को डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये जो सारा प्रोसेस है हम करने वाले हैं प्लास्टिक की एक पतली सी शीट के साथ। और थोड़े से मोल्ड हमने अलग अलग तरीके के कटर भी यहाँ पे यूज़ कर लिए हैं। जब ये शीट थोड़ा बहुत ठंडी हो जाए और ये जो है चॉकलेट आपकी सेट हो जाए, उसके बाद आपको इसके ऊपर ये पैटर्न दे देने हैं। थोड़ा सा इसको प्रेस करना है, बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्का बहुत आप प्रेस करेंगे तो चॉकलेट में जो है इस तरह का आपका पैटर्न आ जाएगा। और जब आपके सारे अलग अलग तरीके के आप इसके ऊपर पैटर्न दे देंगे गाइस, तो इसके बाद हमें इसे रखना है डीप फ्रीज में सेट करने के लिए। इसके बाद हमने सेम प्रोसेस करनी है एक दूसरी शीट के साथ भी, क्योंकि हम अलग अलग तरीके की गार्निश बनाने वाले हैं। तो हमने एक दूसरी शीट ली है, इसमें थोड़ा सा मिल्क चॉकलेट लगाया है और इसके बाद हम बनाने वाले हैं एक बहुत अच्छा सा पैटर्न इसके ऊपर। और इस तरह से एक जिगजैग वाला पैटर्न दे देंगे आप। ये जो पैटर्न है इसका इफेक्ट आपको बाद में देखने को मिलेगा। सेम प्रोसेस हम करने वाले हैं आपका डार्क चॉकलेट के साथ भी, क्योंकि हम अलग अलग तरीके की गार्निश यहाँ पे बनाने वाले हैं, अलग अलग कलर की गार्निश बनाने वाले हैं। तो सेम प्रोसेस हमने डार्क चॉकलेट के साथ भी किया है, इसमें भी हमने एक जिगजैग पैटर्न दे दिया है इसको। गाइस, पैटर्न बनाने के बाद हमें इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए रखना है, सेट होने के लिए रखना है। और सेट करने के बाद इसे थोड़ा सा सेट हो जाए उसके बाद हमें इसके ऊपर दोबारा से एक वाइट या डार्क कलर की चॉकलेट दोबारा से इसके ऊपर लगाएंगे। वाइट के ऊपर डार्क लगाएंगे, डार्क के ऊपर वाइट लगाएंगे। एक्चुअली इससे थोड़ा सा अच्छा इफेक्ट आएगा, थोड़ा डिफरेंट इफेक्ट आएगा। तो जैसे हमने वाइट आपकी ये जो जिगजैग वाला इफेक्ट हमने बनाया था, इसके ऊपर हमने डार्क चॉकलेट मिला दी है। तो सेम प्रोसेस हम दूसरी वाली शीट के साथ भी करने वाले हैं। थोड़ा सा इसे सेट करने के बाद इसमें हमने वाइट चॉकलेट डाल दी है। वाइट चॉकलेट की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा डालनी है इस बार आपको।
तो जब ये थोड़ा सा सेट हो जाए उसके बाद दोबारा हमने शीट को लिया है और इस शीट में हम आप देख सकते हैं कि वर्टिकली हम इसमें जो है एक लाइंस बना रहे हैं, क्योंकि ये गार्निश थोड़ा डिफरेंट टाइप की है। बीच में से इसमें एक कट दे देना है और वर्टिकली वर्टिकली आपको कई सारे कट देने हैं, हॉरिजॉन्टली एक कट देना है। क्योंकि ये शीट काफ़ी फ्लेक्सिबल है, इसे हाथ से आप इजीली मोड़ सकते हैं। इस तरह से आपको इसे फोल्ड करना है दोनों तरफ से और इसके बाद इसे हम डीप फ्रीज में सेट करने के लिए रख देंगे। और इसके बाद हम सेम प्रोसेस करेंगे दूसरी शीट के साथ। इसके बाद हमने एक दूसरी शीट ले ली है जिसमें कि हमने पहले से एक पैटर्न दिया हुआ था। इसमें हमने मिल्क चॉकलेट डाल दी है और आप देख सकते हैं हमने इसको बढ़िया से जो है स्प्रेड कर लिया है पूरी शीट के ऊपर। थोड़ी मोटी लेयर आपको चॉकलेट की इसमें रखनी है और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देना है जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। जो पहले से पैटर्न बना हुआ था और अच्छे से सेट हो चुका था उस पैटर्न को हमने ले लिया है। और ये प्रोसेस जो है आपको अलग अलग शीट्स के साथ हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने कई सारी गार्निश बनानी है गाइस। तो एक जो भी हमारी शीट अच्छे से सेट हो जाए उसको लेना है और उस शीट के ऊपर आप कोई सा भी कटर या अपना जो भी आपके पास अलग अलग तरीके के कटर्स आते हैं बेकरीज़ में होते हैं आपके पास, तो उनको लेके आपको इस तरह से उसके ऊपर छाप देना है। और हाथों से आप एक अलग अलग तरीके के डिज़ाइन दे सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने ट्रायंगुलर वाला डिज़ाइन एक दे रखा है और शीट को आप इस तरह से, तो गाइस सेम प्रोसेस है जिसको आप दोबारा दोबारा आप कर सकते हैं, अलग अलग कलर के साथ कर सकते हैं। बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ये जो पूरा प्रोसेस है ये एक ठंडे कमरे में होना ज़रूरी है, ए सी होना चाहिए रूम में, जिससे कि आपकी जो चॉकलेट है वो अच्छे से सेट हो सके और आप आपकी गार्निश बढ़िया से बढ़िया बन सके। इस तरह से आप अलग अलग तरीके के पैटर्न बना लेंगे जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और हार्ट शेप के पैटर्न हमने यहाँ पे बना लिए हैं, शीट को मोल्ड करके हमने अच्छे अच्छे पैटर्न्स बना लिए हैं। और इसको इसके बाद जो है ये पूरा प्रोसेस करने के बाद हमने डीप फ्रीज में डाला था और डीप फ्रीज से निकालने के बाद आपको इस शीट में से जो है सारी की सारी गार्निश निकालनी है। और जो साइड का पोर्शन है वो ऑब्वियसली टूटेगा, कुछ गार्निश भी आपकी टूटेगी, बट उसकी टेंशन नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये जो गार्निश आपकी टूट रही हैं ये दोबारा से यूज़ हो जाती हैं। इनको आप डार्क चॉकलेट में यूज़ कर सकते हैं, मिक्स कर सकते हैं। अगर आपने हाई क्वालिटी की चॉकलेट ली है तो ये ईजिली आपका जो है चॉकलेट के साथ मर्ज हो जाती हैं और इनको आप दोबारा से गार्निश बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। गाइस जिस पैटर्न की मैं बात कर रहा था वो आप देख सकते हैं, इसके फ्रंट पोर्शन में ये जो है पैटर्न आ चुका है और ये जो पैटर्न है बहुत ही बढ़िया लगता है। कई तरीके के अलग अलग तरीके के आप पैटर्न दे सकते हैं। आपको मैंने एक नॉर्मल वे दिखाया है, एक बिल्कुल सिंपल वाली गार्निश दिखाई है जो कि बेकरी में जनरली यूज़ होती है। आप हार्ट्स भी देख सकते हैं, हमने हार्ट भी बनाए हैं और हार्ट भी ऐसे बनाए हैं कि जिनमें से आपके बीच में से हार्ट को हमने और कट कर लिया है। तो एक ही हार्ट में से हमारे दो तरीके के हार्ट्स निकलेंगे, छोटे छोटे हार्ट्स भी निकलेंगे और ऐसे हार्ट्स भी निकलेंगे जिसमें से बीच में भी आपके कटिंग हो जाती है। तो बहुत बढ़िया गार्निश ये लग रही है। इसमें पैटर्न भी आप देख सकते हैं बन चुका है, तो पैटर्न भी बन जाएगा आपका गाइज। अगर आप आप ये सेम मेथड यूज़ करते हैं तो आपकी गार्निश में पैटर्न भी आ जाएगा और अलग अलग तरीके की बहुत अच्छी अच्छी गार्निश आप यूज़ कर सकते हैं।
अपने केक के लिए। तो इनको बड़े तरीके से, बड़े आराम से, बड़े प्यार से निकालना पड़ता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि टूट भी जाती हैं, बहुत ज़्यादा टूटती भी हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि जब आप दोबारा से पैटर्न के ऊपर दोबारा आप चॉकलेट लगा रहे हों तो थोड़ा ज़्यादा चॉकलेट यूज़ करिएगा, क्योंकि ये थोड़ा मोटी बनेगी, थिक बनेगी, तभी ये जो है आपकी अच्छे से निकल पाएगी ठंडा होने के बाद ना। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि हमने आप जिस शीट को हमने फोल्ड करके रखा था ना, इसमें बड़ी अच्छी गार्निश बनती है और काफ़ी डिफरेंट गार्निश बनती है। आप देख सकते हैं बिल्कुल ये पूरा का पूरा राउंड सर्कल आ चुका है। इसके लिए हमने इसीलिए हमने इसको जो है शीट को फोल्ड करके रखा था। तो बहुत ही बढ़िया गार्निश निकल कर आ चुकी है और इस तरह की गार्निश आप भी बना सकते हैं अपने केक के लिए। बहुत ही ईजी मेथड है। आप देख सकते हैं कि कितने बढ़िया बढ़िया से ये गार्निश बन चुकी है और बहुत ही बढ़िया लगती हैं। कलर भी इनके काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट आ रखे हैं। पिंक कलर की है, ग्रीन कलर, डार्क कलर, आप अलग अलग कलर की इसमें गार्निश बना सकते हैं। और पैटर्न जो था, हमने जो तरीका आपको बताया था पैटर्न देने का, वो पैटर्न भी बिल्कुल इसमें साफ दिखाई दे रहा है। तो बहुत ही बढ़िया गार्निश बनी है दोस्तों। आप भी इस तरह से अपने केक के लिए गार्निश बनाइए और अपने केक को और ज़्यादा चमकाइए।
तो गाइस देखा आपने चॉकलेट की गार्निश बनाना कितना आसान है। इसी तरह से चॉकलेट की गार्निश बना के आप भी अपने केक को और ज़्यादा सुंदर और डेकोरेटिव बना सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीकों से। गाइस अब मैं आपको देने जा रहा हूं उन इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब जो कि इस वीडियो के शुरुआत में मैंने आप लोगों से किए थे। गाइस केक का कॉन्सेप्ट चंद साल पुराना नहीं बल्कि हजारों साल पुराना है। हालांकि तब के केक बहुत डिफरेंट होते थे, आज के मॉडर्न डे केक से बहुत डिफरेंट। केक शब्द आया है स्वीडिश वर्ड काका से, जिसका इस्तेमाल होता था केक जैसे दिखने वाले एक ब्रेड के लिए। माना जाता है कि सबसे पहले एंशिएंट इजिप्शियंस ने बर्थडे सेलिब्रेशन की शुरुआत की थी, लेकिन तब भी केक बनाने की शुरुआत नहीं हुई थी। बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए ड्रिंक्स का, फ्रूट्स का और ड्राई फ्रूट्स का यूज होता था। अगर हम बात करें केक की तो लगभग आज से दो हज़ार साल पहले यूनानी और रोमन लोग अपनी पार्टीज में टोर्टा खाते थे, जिसे आज हम टार्ट बोलते हैं, और ये विशेष रूप से केक की तरह ही यूज होता था। ग्रीक्स ने सबसे पहले केक बनाने की शुरुआत की थी जो कि चीज केक था, और रोमन्स फेमस थे अपने फलों और ड्राई फ्रूट से बनने वाले केक्स के लिए। इसके बाद भी उन्नीसवीं सदी में सही मायने में मॉडर्न केक्स की शुरुआत हुई। केक को हल्का बनाने के लिए ईस्ट की जगह बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा यूज होने लगा, जिससे कि केक और ब्रेड के बीच का डिफरेंस क्लियर हो पाया।
गाइस, पहले केक एक बहुत ही लग्जरी चीज हुआ करती थी, सिर्फ अमीर और हाई क्लास लोग ही केक खरीद सकते थे। बट समय के साथ आम लोगों की जिंदगी का हिस्सा बन चुके हैं ये केक्स। और आज तो आप जानते ही हैं कि कुत्ते और बिल्ली का भी बर्थडे लोग बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं और केक तो ज़रूर मंगाते हैं। गाइस, इंडिया में केक बनाने की शुरुआत हुई थी सन अट्ठारह सौ अस्सी में। केरल के एक व्यापारी मामबल्ली बापू ने सबसे पहले इंडिया में बेकरी की स्थापना करी, जो कि एक ईंट से बनने वाली बेकरी थी और जिसमें ईंट की एक भट्टी लगाई थी उन्होंने। और एक अंग्रेजों के लिए एक्चुअली यहाँ पे केक बनाया करते थे। ये सबसे पहले जो केक बना था ये क्रिसमस के दौरान बनाया गया था, जो कि एक अंग्रेज व्यापारी के लिए बनाया गया था। उस अंग्रेज व्यापारी ने ब्रिटेन से लाके केक दिया था मामबल्ली बापूजी को, और उन्होंने उस केक को देखकर उसमें अपने कुछ इंडियन इंग्रेडिएंट्स को यूज़ करके उस केक को बनाया था, जो कि बहुत ही डिफरेंट था और अंग्रेज उसे खा के बिल्कुल ही मतलब खुश हो गए थे। तो उसके बाद से इंडिया में क्रिसमस केक बनना शुरू हो गए और उसके बाद धीरे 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 इवॉल्व होता गया केक। और आज की डेट में आप देखते हैं कि जो इंडिया में बनने वाले केक हैं वो विदेशों से भी ज़्यादा डिफरेंट हैं, बहुत ही ज़्यादा लग्जरियस केक यहाँ पे बनाए जाते हैं। और इवन मिस्टर कोको बेकरी में तो आप जानते ही हैं, एक से बढ़कर के एक केक हम बनाते हैं। दोस्तों, आज के टाइम पे जो हम केक्स खाते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट हो चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा इवोल्यूशन हो चुका है केक्स की इंडस्ट्री में। तो आज आप देख सकते हैं कि केक में बहुत ज़्यादा डिफरेंट। दोस्तों, मामबल्ली बेकरी आज भी है इंडिया के केरल में, ये आज भी फंक्शनल है। ये इंडिया की सबसे पुरानी बेकरी है जो आज तक चली आ रही है। और अब तो इसके जो वंशज हैं, मामबल्ली बापूजी के जो वंशज हैं, उन्होंने कई सारे अलग अलग नामों से पूरे इंडिया के अलग अलग लोकेशंस में बेकरी खोल दी है। तो बेकरी इंडस्ट्री एक बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस है। आप तो जानते ही हैं कि मिस्टर कोको बेकरी हल्द्वानी के अंदर आपको एक सबसे बेहतरीन सर्विस प्रोवाइड कराता है बेकरी की। तो ये थी दोस्तों बेकरी की एक हिस्ट्री। और अगर आप जानना चाहते हैं मिस्टर कोको बेकरी की हिस्ट्री तो उसके बारे में भी हम आपको जल्द एक एपिसोड लेकर आएंगे और आपको बताएंगे कि मिस्टर कोको बेकरी कैसे स्टार्ट हुई, कब स्टार्ट हुई और क्या क्या स्ट्रगल हमें करना पड़ा इस बेकरी को स्टार्ट करने के लिए। तो गाइज, आपको ये एपिसोड कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे चैनल को अपना प्यार जरूर दें और ज्यादा से ज्यादा हमें सपोर्ट करें। Thank you so much.